हेलो प्रिय छात्रों, आज हम आपके लिए लेके आए हैं CTET exam July 2020 के लिए, mp tet varg 3 exam के लिए पर्यावरण अध्ययन का MODEL PAPER 7। अगर आप CTET MP TET varg 3 की तैयारी कर रहे हैं तो 5 जुलाई से पहले वीडियो जरूर देखें। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो आज का। अब क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, स्क्रीन पर आप यहाँ पर देख रहे हैं, पर्यावरण के लिए खतरा है। अच्छा क्वेश्चन है, very very most important question है, एग्जाम में आ सकता है। आंसर जानते हैं तो आप कमेंट जरूर करें। पर्यावरण के लिए खतरा क्या है? बढ़ते पौधे, बढ़ती हुई जनसंख्या, बढ़ती फसलें, बढ़ती प्रौद्योगिकी। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपसा, आपका ऑप्शन नंबर बी होगा, बढ़ती हुई जनसंख्या। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर आज का क्वेश्चन नंबर सेकंड, पर्यावरण शब्द लिया गया है। अच्छा क्वेश्चन है, अगर आंसर जानते हैं तो जल्दी से कमेंट करें। पर्यावरण शब्द लिया गया है आपकी, नोट कर लें फ्रेंच भाषा से। क्वेश्चन नंबर सेकंड का करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर आज का क्वेश्चन नंबर थर्ड। अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में आ सकता है, इसलिए आप लोग कमेंट जरूर करेंगे। Very very most important question है। पृथ्वी का वह हिस्सा जहां जहां जीवन यापन होता है के रूप में जाना जाता है। Very very most important question है, कमेंट करें सही आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर थर्ड का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी होगा, जीव मंडल। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर आज का क्वेश्चन नंबर फोर। ठीक है, पृथ्वी की ऊपरी परत जो मनुष्य जीवन की मदद करने में सक्षम है को कहा जाता है। अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम ओरिएंटेड है, एग्जाम में आ सकता है। क्वेश्चन नंबर फोर, फोर का बच्चों आपका करेक्ट आंसर होगा आपका बी होगा, नोट कर ले, स्थल मंडल होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर आज का क्वेश्चन नंबर फाइव। ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में आ सकता है, कमेंट करें सही आंसर क्या होगा। निम्नलिखित क्षेत्रों में से पानी कहाँ पर गैस, तरल और ठोस रूप में उपलब्ध है। Very very most important question है। क्वेश्चन नंबर फाइव, फाइव का आपका करेक्ट आंसर होगा यहाँ पर डी ऑप्शन होगा, हाइड्रोस्फीयर। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पर आज का क्वेश्चन नंबर सिक्स। ठीक है, पृथ्वी की कुल सतह में लगभग कितने फीसदी क्षेत्र में जलमंडल है। अच्छा क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सिक्स का यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए होगा, सेवेंटी परसेंट। नोट कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पर आज का क्वेश्चन नंबर सेवन। अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में आ सकता है, कमेंट करें सही आंसर क्या होगा। Very very most important question है। निम्नलिखित तत्वों में से कौन सा स्थल मंडल में सबसे बड़ा घटक है? अच्छा क्वेश्चन है, very very most important question है, कमेंट करें सही आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर सेवन का बच्चों इसका करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन ए होगा ऑक्सीजन। नोट कर लें, निम्नलिखित तत्वों में से कौन सा स्थल मंडल में सबसे बड़ा घटक है? ऑक्सीजन आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पर आज का क्वेश्चन नंबर एट, भारत के सब भारत का सबसे पुराना एनजीओ आधारित संरक्षण अनुसंधान कहाँ है? अच्छा क्वेश्चन है, very very most important question है। क्वेश्चन नंबर एट का यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा बच्चों इसका बी होगा, नोट कर ले, अच्छा क्वेश्चन है, बी आंसर होगा। ठीक है, भारत का सबसे पुराना एनजीओ आधारित संरक्षण अनुसंधान कौन सा है? Bombay national history society BNHS Mumbai. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन, सलीम अली किस क्षेत्र से संबंधित हैं? जल्दी से कमेंट करें सही आंसर क्या होगा सलीम अली। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका ए होगा, पर्यावरण से संबंधित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर टेन, भारतीय वनस्पति सर्वेक्षण बीएसई का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? जल्दी से कमेंट करें क्वेश्चन नंबर टेन का करेक्ट आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर टेन का बच्चों इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी कोलकाता। नोट कर लें, क्वेश्चन नंबर टेन का करेक्ट आंसर होगा आपका डी कोलकाता। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर ग्यारह, very very most important question है, एग्जाम में आ सकता है, कमेंट जरूर करें। भारतीय प्राणी सर्वेक्षण जेएसआई की स्थापना कब हुई? अच्छा क्वेश्चन है, very very most important. Question number ग्यारह का यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन सी होगा, ठीक है, उन्नीस सौ सोलह। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पर आज का क्वेश्चन नंबर बारह, ठीक है, क्वेश्चन नंबर बारह है स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, सही आंसर क्या होगा आप लोग हमें कमेंट करके बता दें। भारतीय वन्यजीव संस्थान डब्ल्यू आई आई देहरादून की स्थापना का उद्देश्य था, जल्दी से बताएं करेक्ट आंसर क्या होगा। आपके पास ऑप्शन है चार। क्वेश्चन नंबर बारह का यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा बच्चों आपका बी होगा, नोट कर लें, बी आंसर करेक्ट होगा। कौन सा आंसर होगा? बी होगा। वन जीव प्रबंधन में वन विभाग के अधिकारियों और अनुसंधान के लिए प्रशिक्षण प्रदान करने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पर आज का क्वेश्चन नंबर थर्टीन, ऊर्जा के नवीनीकरण स्रोत हैं, जल्दी से कमेंट करें करेक्ट आंसर क्या होगा, नवीनीकरण स्रोत, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, थर्टीन का यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन ए केवल यूरेनियम, नोट कर लें, थर्टीन का करेक्ट आंसर होगा option A. Question number fourteen है स्क्रीन पर, आंसर जानते हैं तो कमेंट कर दें, अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में आ सकता है, एग्जाम ओरिएंटेड है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, जीवाश्म ईंधन मुख्य रूप से बना होता है। क्वेश्चन नंबर चौदह का यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन ए कार्बन, नोट कर लें, जीवाश्म ईंधन मुख्य रूप से कार्बन का बना होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर 15, ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में आ सकता है, जल्दी से कमेंट करें। Very very most important question. पन बिजली नहीं है, पानी बिजली, समझ लें ये कौन सी बिजली है, पानी बिजली, ठीक है। पानी बिजली किस श्रेणी में आती है, जल्दी से कमेंट करें। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, फिफ्टीन का करेक्ट आंसर होगा आपका बी होगा, ऊर्जा के अक्षय स्रोत में आता है, ठीक है। पानी बिजली किस श्रेणी में आती है, ऊर्जा के अक्षय स्रोत, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पर, question number sixteen, very very most important question है, आंसर जानते हैं तो जल्दी से कमेंट करें, ठीक है। कोयले की निम्नलिखित श्रेणियों में किसकी गुणवत्ता बेहतर होती है? क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, सिक्सटीन का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन सी होगा, एंथ्रेसाइट। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का करेक्ट आंसर होगा आपका सी, एंथ्रेसाइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर आज का, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, अच्छा क्वेश्चन है, कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह, जलता कोयला पर्यावरण में छोड़ता है, करेक्ट आंसर क्या होगा, जल्दी से कमेंट करें। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी होगा, कार्बन डाइऑक्साइड और सल्फर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पर आज का question number eighteen, very very most important question है, जल्दी से कमेंट करें सही आंसर क्या होगा। इनमें से कौन एक गैर अक्षय ऊर्जा स्रोत है? क्वेश्चन नंबर एटीन का करेक्ट आंसर क्या होगा, जल्दी से कमेंट करें। क्वेश्चन नंबर एटीन का बच्चे यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन ए कोयला, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर, question number nineteen, very very most important question है, एग्जाम में आ सकता है, कमेंट जरूर करें सही आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, निम्नलिखित में से कौन ऊर्जा का एक अच्छा स्रोत नहीं है? क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का बच्चों करेक्ट आंसर क्या होगा, जल्दी से कमेंट करें। नाइनटीन का आपका करेक्ट आंसर होगा आपका बी होगा, बायोमास ऊर्जा। नोट कर लें, अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में आ सकता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन को आप नोट जरूर कर लें, एग्जाम ओरिएंटेड है, आपके पेपर में किसी ना किसी सेट में आ सकता है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, ठीक है। ऊर्जा का एक अच्छा स्रोत नहीं है, ठीक है। सौर ऊर्जा होता है, भूपाती भूतापीय ऊर्जा होता है, पानी बिजली होती है यानी पन बिजली बिल्कुल, लेकिन बायोमास ऊर्जा नहीं होती है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का आपका करेक्ट आंसर होगा आपका बी होगा। नोट कर लें, अच्छा क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में आ सकता है, ठीक है। ऐसे ही क्वेश्चन अब पूछे जा रहे हैं क्योंकि पेपर का लेवल धीरे धीरे अब बढ़ता चला जा रहा है, टफ हो रहा है, थोड़ा आप समझ सकते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है स्क्रीन पर, निम्न में से किसके द्वारा अक्षय ऊर्जा स्रोतों से अधिकांश नुकसान होता है? Very very most important question, exam में आने की प्रबल संभावना है, जल्दी से कमेंट करें बच्चों। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का करेक्ट आंसर क्या होगा? निम्न में से किसके द्वारा अक्षय ऊर्जा स्रोतों से अधिकांश नुकसान होता है? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का करेक्ट आंसर क्या होगा? अविश्वसनीय आपूर्ति, उच्च अपशिष्ट निपटान लागत, अत्यधिक प्रदूषण, उच्च चल लागत, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन ए होगा। नोट कर लें, ऑप्शन ए करेक्ट होगा।
अविश्वसनीय आपूर्ति। ठीक है दोस्तों, दोस्तों आप हमारे चैनल के माध्यम से mp tet varg 3, CTET, Rajasthan TET, UP TET, super TET, KVS और नवोदय विद्यालय की तैयारी कर सकते हैं। अगर आप शिक्षक भर्ती परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो आप लोग वीडियो को जरूर देखा करें। अब आपसे हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट मॉडल पेपर के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो लाइक जरूर करें। धन्यवाद।